प्रिष्ट संख्या अर्सट चलते चलते अंत नहीं, अंत बिना छुटकारा नहीं इसलिए तपस है, धुआ है, यानी इच्छा है जान लेने की, पहचान लेने की लद्दाख में राग विराग क्रिष्णनाथ, जन्म सन 1934, वरानसी, उत्तरप्रदेश प्रमुक रचनाए लद्दाख में राग विराग, किन्नर धर्मलोक स्पीती में बारिश प्रिथ्वी परिग्रमा हिमाल यात्रा हिंदी और अंग्रेजी में कई पुस्तकों का संपादन सम्मान, लोहिया सम्मान मृत्यू सन 2016 में कृष्णनात के व्यक्तित्व के कई पहलू हैं काशी हिंदू विश्व विद्याले से अर्थ शास्त्र में एम्मे के बाद उनका जुकाओ समाजवादी आंदोलन और बौध दर्शन की ओर हो गया बौध दर्शन में उनकी गहरी पैट है वे अर्थ शास्त्र के विद्वान है और काशी विद्यापीठ में इसी विशय के प्रोफेसर भी रहे अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाशाओं पर उनका अधिकार है और दोनों की पत्रकारिता से भी उनका जुडाव रहा हिंदी की साहित्तिक पत्रिका कलपना के संपादक मंडल में वे कई साल रहे और अंग्रेजी के मैनकाइंड का कुछ वर्षों तक संपादन भी किया राजनीती, पत्रकारिता और अध्यापन की प्रक्रिया से गुजरते गुजरते वे बौध्ध दर्शन की ओर मुडे भारतिये और तिब्बती आचारियों के साथ बैठ कर उन्होंने नागार्जुन के दर्शन और वज्रियानी परंपरा का अध्यायन शुरू किया भारतिये चिंतक जे कृष्णमूर्ती ने जब बौध विद्वानों के साथ चिंतन मनन शुरू किया तो कृष्णनाथ भी उनमें शामिल थे बौध दर्शन पर कृष्णनाथ जी ने काफी कुछ लिखा है प्रिष्ट संख्या साथ इतना कुछ करने के बावजूद कृष्णनाथ जी की स्रिजन आकांक्षा पूरी नहीं हुई इसलिए वे यायावर हो गए एक यायावरी तो उन्होंग ने वैचारिक धरातल पर की थी दूसरी सांसारिक अर्थ में उन्होंने हिमालय की यात्रा शुरू की और उन स्थलों को खोजना और खंगालना शुरू किया प्र जब उन्होंने इस यात्रा को श्रब्दों में बांधना शुरू किया तो यात्रा वृतांत जैसी विधा अनूठी विलक्षनता से भर गई कृष्णनाथ जी जहां की यात्रा करते हैं वहां वे सिर्फ परियतक नहीं होते बलकि एक तत्तो वेत्ता की तरह वहां का अध्यायन करते चलते हैं पर वे शुष्क अध्यायन नहीं करते बलकि उस स्थान विशेश से जुड़ी स्पृतियों को उगारते हैं ये वे स्मृतियां होती हैं जो इतिहास के प्रवाह में सिर्फ स्थानिय होकर रह गई हैं लेकिन जिनका संपूर्ण भारतिय लोकमानस से गहरा रिष्टा रहा है पहाड के किसी छोटे बड़े शिखर पर दुबग कर बैठी वह विस्मृत सी स्मृति मानो कृष्णनात की प्रतिक्षा कर रही हो कीवे आएं उसे देखें और उसके बारे लिख कर उसे जन्मानस के पास ले जाएं कृष्णनात के यात्रा वृतान्त स्थान विशेश से जुड़े होकर भी भाषा, इतिहास, पुराण का संसार समेटे हुए है पाठक उनके साथ खुद यात्रा करने लगता है वे लोग जो इन स्थानों की यात्रा कर चुके होते हैं वे भी अगर कृष्णनात के यात्रा वृतान्त को पढ़ेंगे तो उन्हें कुछ नया लगेगा उन्हें मेहसूस होगा कि उनकी पुरानी यात्रा अधूरी थी और कृष्णनात के यात्रा वृतांत को पढ़कर वह पूरी हुई स्पीती में बारिश पाथ एक यात्रा वृतांत है स्पीती हिमाचल के मध्य में स्थित है यह स्थान अपनी भावगोलिक और प्राकृतिक विशेशताओं के कारण अन्य परवतिय स्थालों से भिन्न है लेखक ने इस पाठ में स्पीती की जनसंख्या, रितु, फसल, जलवायू तथा भूगोल का वर्णन किया है जो परसपर एक दूसरे से संबंधित है पाठ में दुर्गम क्षेत्र स्पीती में रहने वाले लोगों की कठीनाई भरे जीवन का भी वर्णन किया गया है कुछ युआ परियाटकों का पहुँचना स्पीती के परियावरण को बदल सकता है ठंडे रेगिस्तान जैसे स्पीती के लिए उनका आना वहां बूंदों भरा सुखद संयोग बन सकता है